कि बार के मुख्यों मंत्री रहे हैं जिस्ते बाद के बड़े राज रिता हैं बड़े नेता है एक बड़ा नाम है तो साथ तरीकों कई खिलाडी भी अपने आवार्ड वापिस करेंगे कुछ पंजाब से तो कुछ दिल्ली में चिंगो बोडर में आकर के अपने आवार्ड व जो है उसे वापिस करने का एलान किया है जी बिल्कुल दीपक इससे पहले हर सिम्रत को और भी अपने पद से स्तीफा दे चुकी थी तो किसानों को बड़े स्तर पर समर्थन यहां पर मिल रहा है लेकिन आज जो बैठक औरी निगाहें लगातार उसी पर बनी हुए जी बिल्कुल निगाहें तो उसी बैठक पर है कि आखिरकार सरकार आखिर किसानों की मांगों तक कहां तक टैमत होती है जो कि किसानों की सीधी तोर से मांग है कि इन प्रिशी कानूनों को रद किया जाए आला कि सरकार ने इन से वो पॉइंट्स मांगे ते जिन में खामियाज की बाद जो किसानों के तवारा किजा रही है वो आज में रिपोर्ट भी किसान संथन जो हैं लेकर के सरकार के साथ गए है जिस पर इस वक्त चर्चा चल रही है विज्ञान महवन में लेकिन दूसरी किसान स्पष्ट कर चुके हैं कि वो इस कानून को रद करवाना चाहते हैं पॉइंट्स में पूरे कानून ही गलता है कि स्वामी नातनायों की रिपोर्ट लागू की जाए अगर सरकार कुछ किसानों के लिए पैसर करना चाहती है तो तो परकार सिंग बादल का ऐसे में पतिरिद्यू का क्या कुछ कहना है बड़े स्तर पर अब इस पूरे आंदोलन को और इस पूरे विरोध प्रदर्शन को समर्थन मिल रहा है जो पूरे देश भर से समर्थन मिल रहा है शुरुआत पंजाब से हुई थी जब 50 दिन का यह रेलवे ट्रैकर बैठ रहा है तो उ परकास बागल ने अपना पदम फूचन आवाड वापिस करने की बात करी है पंजाब के मुख्य मंद्री ने भी आज ग्रह मंसुरी दे मुलाकास करके कहिना के चिंता जाहिर करी है नाराजगी जाहिर करी है तो यहीं बड़ा समर्तन अप किसानों को किसानों को मिल रहा है गातार उसी पर बनी हुई किया कुछ बड़ा फैसला सामने आता है ये बैठ खत्म होने के बाद ही तस्वीर साफ हो पाएगी